दोस्तो मैं ति पेंद्र कुमार दुबेदी हाजुरू अपनी नई वीडियो के साथ दोस्तो जैसे कि आपको पता है मेरे चैनल का नाम है एंसी सिमिलर जिसने विश्क्काइब नहीं किया है सबसे पहले कर लीजिये सबस्क्राइब दोस्तो जैसा कि मैं आपको पता है कि आज मैं आपको field craft part 1 पढ़ाने वाला हूं दोस्तो तो दोस्तो मैं आपको इसमें क्या क्या पढ़ाऊंगा जैसे कि नमबर 1 आड़ के पिरकार नमबर 2 अच्छी आड़ की पिचेसता है नमबर 3 खाली हाथ तता हतियार के साथ चाले उसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना होता है मेरी जितने भी वीडियो आती है उनसे जितना नौलेज मिलता है वो नौलेज लेना होता है उसके बात मैं आपको इसी चैनल पर लाश्ट ये एक्जाम पेपर भी सॉल्व कराऊंगा और नोट्स भी अविलेबर कराऊ दोस्तो जिस आपर मैंने गुरूप बना रखा है एंसी सी मिरर वाई डियस करके दोस्तो वहां से उसका लिंक आपको मेरे डिस्कुशन में मिल जाएगा वहां से आप जोइन कर सकते हैं और जिसको मेरे से परसनली कुछ भी मैसेज पर बात करने है तो दोस्तो मैंने एक एन जमीन को सही डंग से इस्तमाल करने की एक कला है जिसमें हम अपने को छिपा कर सत्तुरू पर लुके छिपे आकरमण कर सकते हैं इसके अंतरगत आड़े चाले कंसीलमेंट कैमिफलेज फायर एंड मुमेंट दूरी का अंदाजा लगाना टारगेट को चिनित करना आदी भी स दोस्तों मतलब क्या है आप दुस्मन के लाके में एं तो आपको Looking के कलरका का आपको बनना है और उसके बाद दुस्मन हो और सपी A siendo नदाजा लिए जबाने के दोरान लड़ाई को अंदर का शीकता है और लड़ाई को यदि सीक कि आड़ प्रिक्ति जी कि अब बात करतें नमबर नझरी आड़ नंबर दो फाइर Double सट्रूग की नज़र से बचाती है जैसे ढम बनस्फत्तिया ना टूट की जमिन कि आड़ ठीक सब्सक्राइब की आखो से बचने वाली जो आड़ होगी वहुगी टिवरी आड़ अब बात करते हैं नमबर 2 की तो दोस्तो फायर से आड़ वे आखरते हैं जो सत्त्रू के फायर वह नजर से बचाती है जैसे दिवार बड़ा पेड़ा दी जवान को आड़ का पिडियोग सोच समझ कर साभधानी पूरुवग करना चाहिए अब दोस्तो बात करते हैं नमबर दो अली फायर की आर जो होती है दोस्तो वे ऐसी आपको आर धूर्णी है जिससे आप दुस्मन की गोली से भी बैस सके और दुस्मन की निगा से भी तो हम उसे बोलते हैं फायर से आर दोस्तो अब बात करते हैं दोस्तो अगले टॉपिक की तो अगला टॉपिक है अच्छी आड़ की बिचेस्ता है तथा मुलत ठीक है दोस्तो तो अच्छी आड़ की बिचेस्ता क्या होती है जहां छिप पर दुस्मर के उपर निगरानी रखी जा सके तथा सुगमता से उससे उपर फायर डाला जा सके दोस्तो जहां अच्छी तरीक तासे बढ़ा जा सके मलब आसानी से आप वहां से आगे बीचे हो सके ठीक है दोस्तों जहां काफी देर तक अराम दे इस्तिती में रहा जा सके मलब दोस्तों यह नहीं कि आप आड मैं ऐसी जगे खड़ें कि एक टांग पर खड़ा होना है मलब आपको कॉंश्टेबल होना च कि में बाटे जाते हैं तो आट और के साथ दोस्तों पहले हम बात करते हैं बगेर हतिया जो ऊतियार के साथ है तो कौन कौन पर चल सकते हैं ृप ऑ लूर्णटे न Gus dens dopo को दो सब्सक्रों बात करते हैं वालो दोस्तों तो बृक्षों से आपको चलना होता और नौर्मल वही हातो और पंजो सो मनलब घुटनों से ही आपको चाल चलनी होती है अब बात करते हैं बगेर हतियार के चाले दोस्तों बगेर हतियार के चाले तो दोस्तों बगेर हतियार के चालों में भी आपकी चीता चालाती है क्योंकि दोस्तों यह चाल ऐसी है जो आप हतियार के साथ भी चल सकते हैं और भी बेट बरावर करके दुने तरह वहां से 20 से पकड़के आपको चलना होता है ठीक है यहां ध्यान देने योग्य है कि राइफल की मजल को जमीन पर नहीं लगना देने जरी मतलब दोस्तों जो आपकी राइफल जहां से आपकी गुली निकलती है जिसे हम बोलते हैं मजल या कैल नाम और होता है मैं भूल आओ मैं आपको बीडियो में बता दयुंगा दोस्तों तो आंफा को चाती की तरफ रखते तोनों पेरो के बीच रखकर अगली चाल है साधारन चाल या टहल कर चलना जब ज़ Whatsman से बहुत अधिक दूरी पर होता है तब हतियार कोकुंदे पर लटका कर या सिकारी की अवसता में साधारन चालने चलते हैं जो आपसे दूस्मन बहुत दूर है तो दूस्मन को आप दिखाई नहीं देंगे या वह आपको फायर नहीं करेगा दोस्तो तो आपको उस टाइम आप नॉर्मल चल सकते हैं जैसे आप चलते हैं अब बात करते हैं दोस्तो अगले टॉपिक की तो अगला टॉपिक आपका है चीजे कैसे दिखलाई देती है दोस्तो चीजे किन चीजों से दिखाई देती है तो दोस्तो वो आपके मैं टॉपिक है तो मैं आपको बता देता हूँ और समझा भी देता हूँ दोस्तो नमबर एक आकार बहुत सी बस्तुएं अपनी विशेश आकार से पहचानी जाती हैं विशेश रूफ से वे जब अपनी आसपास की बस्तुऐं से भेन होती हैं जैसे स्टील हेलमेट अपनी विशेश तक गोल आकरती के कारण दूर से तुरंट पहचान लेता है दोस्तों देखो अब आपका एक मकान है मकान का एक इस्पेसल तरीके का अकार होता है तो उस आप अकार से ही तो पहचानते हैं या मेरा मकान है हर चीज के एक अलगी अपना आकार होता है अब जैसे हम आपके देख लेते हैं बंदू की गोली हम बंदू की गोली को देखके तो पहचान लेते हैं कि यह यह बंदू की गोली है राइफल को हमने देखा उसका आकार देखा सबसे बहले तो हम वहां से बता सकते हैं राइफल बात करते हैं चमक चमक किसी बस्तू की हो या मनुस्य के सरेर कि किसी अंग की हो आपको तुर्ण्Tra0 करती है किसी तरफ हमारी बेचप का सब्सक्राइब का हर्ता वह भी आपका सबस्देमं धेकर जो अगर वहां लगता है वाइट वाली तो दोस्तों वहँआकी दूर उसे चमकती है श्टार्स वगरा ठीक है तो यह चीज आपकी चमक भी आपको आकर्षित करती है और उससे भी पता चलता है वहले चीजे आपको दिखती है अब बात करते हैं अगली चीज आपकी च्छाया दोस्तो किसी बस्तू की धूप या पानी में पढ़ने वाली च्छाय देती है ठीक है दोस्तो की धूप या पानी में पढ़ने वाली च्छाय की तरव से त्यान तो नहीं ताकर्शित होता है भले ही बस्तू आख से दिखाई दे या नन दे ठीक है दोस्तो अब बात करते हैं अगले की दोस्तो सतह किसी बस्तो की सतय रंग बरावट अपने आस- इंगल पूरा हरा होगा बट आपको अगर घर का कलर कुछ और है तो दोस्तों वह सत्य की वेश से पैचान ले जाएगा या आप देख लिजें ग्राउंड में घर बना हुआ है अब सत्य क्या है ग्राउंड की बिलकुल प्लेन है वह आपका घर उठा हुआ तो वह आपकी सत् अब बात करते हैं दोस्त फासली की प्रकृति में किसी बस्तू निश्चित फासले पर नहीं होती है जवानों गाणियों तंबू का नियमित फासला अपनी और आकर्शित करता है अब जो आपने देखा हो गाणियों प्रकृति की कोई बी चीज जो जितने भी नैश्चित फासली पर नहीं होती है जो उनका फासला होता है वह आपको बता देता है कि कोई चीज पहचानने में वेरे मदद करता है जैसे एक आर्मी का ट्रक जा रहे होते हैं तो आपने देख कि आप आसमान की तरफ देखते हैं यह आतल बादल नि exact अबूस्टो आ पर आपने और को चील या कॉवा उड़ रहा होता है और अलग दिखाई देता दोस्तो आपको टीमर चित्र भी आपको अकरिस्ट करता है कि आपके विल्कुल ग्राउंट से लग color का मलब होना कोई qualcosa किसी चीज ऐसे चीज से भी एनने होना या अब आगले कि दोस्तो हरकत कोई बी बस तु आख को उतारना राकर सीच्षित नहीं करती के जितना की हरकत मुलद्द दोस्तों तो आप सामने देख रहे हैं, आपके सामने से कोई भी चीज, कुत्ता हो, या कोई गाड़ी हो, या फिर कोई चील हो, कुछ भी हो, या कववा हो, दोस्तो अगर कोई भी चीज आपके सामने से एकदम से हरकत करती है, गुजरती है, तो दोस्तो आप तुरांट उसके आपके उसकी तरफ आकर्षी खुस हो जाती हैं तो दोस्तों वही चीछ के हरकत से भी आपको चीजे दिखाई देती हैं दोस्तों बात करते हैं अगले टॉपिक की तो अगला टॉपिक आपका है दोस्तों छिपाब तो दोस्तो छिफाब क्या है? प्राकरतिक दर्स या आकरतियों के पीछे अपने को इस प्रिकार से छिपाना कि दुस्मन की नजर वो फायर से बस सकें कंसिलमेंट कहला आता है लड़ाई में कंसिलमेंट का मुख्य उद्देश अचानक छिपकर हमला करना या अपने को बचाना है दोस्तो अप छिपाब क्या है दोस्तो छिपाब का मिन्स क्या है? आप जंगल में जा रहे हैं जंगल में सारी चीज़े हरी है दोस्तो तो वहाँ पर आपको क्या करना है? नॉर्मल अपने उपर हरे पत्ते बांद लेना है या आपकी हरी कलर की उनिफॉर्म में तो उस चीज को पहले ना जैसे आपने देखा होगा आर्मी की उनिफॉर्म जैसे हमारे भारत में हरी आली ज्यादा पाई जाती है दोस्तों तो हमारे आर्मी की उनिफॉर्म हरी है आपने पाकिस्तान का देखा होगा वहाँ पर थोड़ा पीले बन में होती है घास फूस या जंगल एरिया तो वहाँ पर उनकी थोड़ा पीला बन जादा होता है यूनिफॉम में तो वही चीज है दोस्तो कि प्राकर्तिक चीजों से खुद को युद्ध के मैदान में छिपा गए दोस्तो इसमेन क्या है प्राकर्तिक द्रस्या कृति के पीछे ठीक है दोस्तो इसमें है करतिम यान phi मानव नीर्मी हीक है दोस्तो अब बात करते हैं Camiflage के थोड़ा विस्ताच है तो दोस्तो Camiflage अधा Concealment का मुक्के सिदान पनिम्न है बर्दी हतियार वगाड़ी की चमक दमक तथा रूप रेका को मिटा कर सकल बदल दे ठीक है दोस्तो छाया का इस्तमाल करें चिती जरेखा से बचें क्योंकि चितरे जर्वे आप दिखाई दे जाते हैं अब बात करते हैं धी में चलें क्योंकि मुमेंट अगर हलका होगा तो आपको देखबाना दूर से आसान नहीं होगा आसपास की भूमी के रंग में बदलें दोस्तो वही चीज आगी आसपास की भूमी का रंग मैंने आपको बदाएता है जैसे आप भारत में है अगर हर्याले की एरिया में तो आपको हरा राजिस्तान में आपने देखा होगा दोस्तो तो यूनिफॉम आपकी पीले बन में रहती है अब आप जब आपकी बरफ पढ़ जाती है तो आपके सफित कलर की यूनिफॉम हो जाती है तो यह सब चीज कैमिफिलेज में आती है दोस्तो अब बात करते हैं अगले की तो दोस्तो पानी में अपनी छाया न पढ़ ले दे क्योंकि दोस्तो पानी में जब आपकी छाया बढ़ते हैं तो वो दूर तक परचाही बनके जाती है ठीक है दोस्तो अब बात करते हैं अगले की कैमि फिलेज की बस्तूओं को समय तथा परिस्तिति के अनुसार बदलते रहें मलब दोस्तो आप माना हरी आली वाले एरिया में जा रहे हैं आपने हरी कलर कर चीज़े अपने यूनिफॉर्म में मलब सामिल कर रखे हैं अब दोस्तो अब आगे जाके सूखा एरिया आ जाता ह कुल में रखे करने को मिलेगा तो दोस्तो जिसको यूब फ़ीडियो पसंद आई एये लाइक कीजिए चैनल को सब्काराई आप वेडियो आगर पहली बार देखरा और दोस्तो चैनल को सेट परना बिलकुल न बोले और पहले भी करें और दोस्तो मैं पहले बहुं होओ और एक rate की मैं guarantee लूँगा वसरते आपको notes से त्यारी करनी होगी और मेरी वीडियो से जितना knowledge मिलता है वो knowledge आपको लेना होगा दोस्तो ठीक है दोस्तो मिलते हैं नई वीडियो नई topic के साथ जैन जै भारत